हेल्लो चैम्स, इस important sum में हमें दिया हुआ है 15,625 को हमें solve करना है और उसका जो solution आएगा, उसके base पर हमें values निकाल नहीं है 156.25 square root प्लस 1.5625 square root की तो चलिए शुरू करते हैं तो चैम्स, सबसे पहले हम solve करते हैं 15,625 को तो आपको पता है के right hand side से आपको pairs बनाने हैं सबसे पहले तो हमने एक pair बना लिया, दूसरा pair बना लिया तो long division हम करने जा रहे हैं, जिन students को long division सीखना है वो यहाँ पर, i button पर click करके, यह logo के उपर है जाकर long division सीख सकते हैं, फिर आकर आप यह sum देख सकते हैं तो chance, सबसे पहले हम one को solve करेंगे, तो one, one the time जाएगा one, one the, one, इसको minus करेंगे तो हमें कुछ नहीं मिलेगा नीचे अब हम next pair नीचे लेंगे, यह आएगा हमारे पास 56 और आपको पता है कि next step में अब हम one का double कर देंगे, यानि यह आप जाएगा two, और 56 को हम divide करेंगे two से, तो two की table में two times four आता है, तो हम two यहाँ पर लिखेंगे और two ही यहाँ पर लिखेंगे, तब इस पूरी संख्या को हम two से multiply कर देंगे, तो answer आएगा 44, तो 56 से अब हम 44 को minus करेंगे, तो हमारे पास balance आता है कितना, six में से four गया, two, और five में से one, तो आपको पता है next step में अब हम 25 को नीचे लेंगे, इस pair को पूरा नीचे ले लेंगे और इस संख्या को अब हम double कर देंगे, यानि नीचे हम अब जो मिलेगा वो मिलेगा अब 24, अब इस पूरी संख्या को अब हम 24 से multiply करेंगे, तो two की table में six times 12 आता है, तो six हम उपर लगाएंगे और six ही नीचे लगाएंग चैंस अगर 246 को हम six के साथ multiply करेंगे, तो आप देख रहे हैं कि संख्या हमारे पास 1225 से जादा आ रही है, तो अब हम क्या करेंगे, एक step नीचे करेंगे, यानि five से, two five the ten, तो five हम यहां लिखेंगे, और five ही हम उपर लिखेंगे, अब five से हम 245 को multiply कर देंगे, five five the twenty five, two balance चला गया, five four the twenty, और twenty में two add हो गया, तो twenty two, फिर two balance चला गया, five two the ten, और ten में two फिर add हो गया, तो आया हमारे पास 12, इसको माइनस करेंगे, तो नीचे हमारे पास कुछ नहीं बचेगा, तो अब हम कह सकते हैं, कि हमारे पास जो 15625 का square root आया है, वो आया है, 125, यह हमारे पास इसका answer आया है, मगर अब हमें प्रूव करना है, 156.25 square root प्लस 1.5625 square root का solution, तो आये देखते हैं, और इसमें आप देख रहे हैं, चार, आया हमारे पास करेंगे, तो इसको लिखेंगे, तो हम इसको लिखेंगे, और इसमें आप देख रहे हैं, चार संख्या हैं हमारे पास decimal point के पास, तो इसमें हमें चार 0 लगाने पड़ेंगे, तो 15,625 upon 1,2,3,4, तो आई अब इनके हम square roots निकाल लेते हैं, तो उपर का अगर square root निकालेंगे, तो हमारे पास already answer आये हुआ था 125, तो 125 हम इस square root लिख दें, और नीचे का square root निकालने के लिए हमें क्या करना है, 100 के factors करने हैं, तो इसको 10 into 10 लिख सकते हैं, बिल्कुल अब हम ऐसे ही इदर भी करेंगे, तो 125 हम उपर लिख देंगे, और नीचे 10,000 के अगर factors करेंगे, तो हमारे पास आ जाता है 100 into 100, ऐसे लिखा जा सकता है, वैसे आप long division से भी इनके निकाल सकते हैं, तो इसको next step में 125 upon 10, वो कि अगर इसका square करते हैं, तो 10 से एक under root cancel हो जाता है, और इस 100 से भी एक square root cancel हो जाता है, तो यहाँ पर भी हमारे पास यही answer आता है, 125 upon 100, अब हम decimal point लगा सकते हैं, हमारे पास 1 0 है, तो एक place के बाद decimal point लगा देंगे, तो हमारे पास क्या आएगा, 12.5 और यहाँ पर हम 2 decimal, 2 संख्याओं के बाद decimal point लगाएंगे, क्योंकि 2 0 है हमारे पास, तो यहाँ पर आ जाएगा 1.25 और अगर इन दोनों को जोड़ देते हैं, तो हमारे पास answer क्या आएगा, आप एक rough calculation कर सकते हैं, मैं सीधा answer लिख रहा हूँ यहाँ पर, यहाँ पर हमारे पास आ 5, तो जो हमारा final answer होगा, तो chance मैं आपको कुछ questions दे रहा हूँ, exercise के लिए, आप उन्हें solve कीजिए, और आप इस question को भी solve कर सकते हैं, practice के लिए, और मुझे comment box में जरूर mention करें, मिलते हैं जल्दी ही, till then bye and take care. झाल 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 झाल